पांच का मैसेज आया है, भैया मैं कॉलेज में पढ़ने के लिए अपने घर से बहुत दूर आया हूं, एडमिशन लिया है, अब यहाँ हॉस्टल में मेरा मन नहीं लग रहा है, मुझे घर की बहुत याद आ रही है, अजीब सा फील हो रहा है, मन कर रहा है घर वापस चले जाऊं, सब छोड़ दूं। दोस्त ये कोई बहुत यूनिक चीज़ नहीं है। बहुत से लोग होते हैं वो होमसिक होते हैं, उनको अपना घर बहुत पसंद होता है, घर छोड़ के अलग जगह पे रहना उनके लिए बहुत मुश्किल होता है। कई लोगों को आदत ही नहीं होती, बचपन से ही घर में रहे होते हैं, और कई लोगों का नेचर ऐसा होता है। और तीसरी बात, ये तो बहुत कॉमन सी चीज़ है यार, आप किसी भी नई जगह जाओगे तो जायज़ सी बात है कि आपको थोड़ी एडजस्टमेंट करने में परेशानी होगी, नए चेहरे दिखेंगे, नए लोग दिखेंगे, थोड़ी घबराहट होगी, बहुत कॉमन सी बात है। पहली बात तो मैं कहूंगा टेंशन मत लो। आप ये सोचो कि आप एक पर्पस के लिए आए हो, अपना करियर बनाना है, अपनी लाइफ को सेट करना है। तो जैसे आपने पढ़ाई करनी है ना, वैसे ही घर से अलग रहना ये भी पढ़ाई की तरह ही एक कार्य है, एक गोल है, ये करियर बनाने का ही पार्ट है। जैसे आप एग्जाम्स दोगे ना, वैसे ही घर से बाहर रहना भी एक तरीके का एग्जाम है, ये समझ लो। दूसरी बात, परमानेंट तो नहीं रह रहे ना, कुछ एक साल की बात है। और आपने करना क्या है, आपने ज्यादातर पढ़ाई करनी है, करियर बनाना है, मेहनत करनी है। एक कुर्सी, एक टेबल, एक पलंग आपको चाहिए, रोटी सब्जी वहां मिली जाएगी। आपका टारगेट है पढ़ाई करना, उसके लिए पर्याप्त रिसोर्सेज आपको मिल गई हैं, बस अपने काम में लग जाओ, ज्यादा सोचना नहीं है। तीसरी बात है, जब भी लाइफ में कोई भी बदलाव आता है हम उसको रेजिस्ट करते हैं। हम इंसान ना बड़े आलसी होते हैं, हमें लाइफ में बदलाव नहीं चाहिए, बस लाइफ ऐसी ही चलती रहे, वो बोरिंग सी अजीब सी लाइफ चलती रहे। दोस्तों बदलाव अच्छे होते हैं, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आपको घर से अलग रहने की आदत पड़ेगी, आगे आपका करियर बनेगा। आजकल ऐसा तो होता नहीं है कि जहां रह रहे हो वहीं पास काम कर रहे हो, लोग दूसरी स्टेट में, दूसरी कंट्रीज में जाते हैं, कई लोग बहुत ट्रैवल करते हैं। तो शुरू से ही आपको थोड़ी सी घर से अलग रहने की आदत पड़ जाएगी तो आपके लिए ही अच्छा रहेगा। आप उस चेंज को आगे चल के एक्सेप्ट कर पाओगे, उसके लिए प्रिपेयर रहोगे, आगे चल के परेशानी नहीं आएगी। तो आज ये परेशानी आ रही है, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, चेंज को एक्सेप्ट करने की आदत पड़ेगी। और अगली बात यह है, कुछ दिन का खेल है, शुरू के महीने, दो महीने, तीन महीने आपको परेशानी होगी, धीरे धीरे आपके दोस्त बन जाएंगे, पढ़ाई लिखाई का प्रेशर आने लगेगा, जो आपका रूममेट होगा या आपकी रूममेट होगी उससे कंपैटिबिलिटी बन जाएगी। आज वो बड़े बुरे लग रहे होंगे, अजीब से लग रहे होंगे, इरिटेटिंग लग रहे होंगे, धीरे धीरे दोस्ती डेवलप हो जाएगी, फिर आपको बड़ा अच्छा लगेगा। आप रात को साथ में घूमने फिरने जाओगे, पार्टी सेलिब्रेट करोगे, साथ में पढ़ाई करोगे, डिस्कशंस करोगे, बातें करोगे, साथ में म्यूजिक सुन रहे हैं, साथ में डांस कर रहे हैं। इस तरीके से आपका एक सपोर्ट ग्रुप बन जाएगा। थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, लेकिन सब चीजें नॉर्मल हो जाएंगी और सब कुछ अच्छा लगने लगेगा।
आज आपको एहसास नहीं है, लेकिन मैं लिख के दे रहा हूं, कुछ टाइम बाद सब कुछ अच्छा लगने लगेगा, एकदम बढ़िया हो जाएगा। इसके अलावा एक टिप और दूंगा, थोड़ी बहुत चीजें जो आपके कमरे में थी ना, कोई पेंटिंग होगी, कोई क्लॉक होगा, फैमिली फोटोग्राफ होगी, कुछ डेकोर होगा, वो चीजें यहां भी ले आओ। थोड़ा सा होमली एटमॉस्फेयर बन जाएगा, थोड़ा सा बेटर फील होगा। रोज घर वालों से बात कर लिया करो। कोई एक ऐसी चीज ले आओ जो आपको बहुत पसंद है, आप उसको खरीदना चाहते थे लेकिन किसी कारणवश नहीं खरीद पा रहे। जैसे कोई फोन हो गया, हेडफोन हो गए, कोई एक्सेसरी हो गई, उस चीज का जो चार्म होगा ना, वो आपके शुरू के कुछ दिन की जो घबराहट है उनको ओवरटेक कर लेगा। आपको उस कमरे में भी अच्छा लगने लगेगा, उस चीज से आपको सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन जरूरी नहीं है कि सबके पास इतना पैसा हो, तो जिसके पास है, इतनी सेविंग्स है या इतना जुगाड़ कर सकते हैं, वो कर लेना। बाकी दोस्तों पूरी लाइफ पड़ी है, कुछ साल की बात है, घर से अलग रह के बहुत कुछ सीखने को मिलता है, इंसान बहुत मैच्योर बन जाता है। मैं कभी घर से अलग नहीं रहा, लेकिन मुझे हमेशा लगता है कि अगर मैं अपने घर से एक दो साल अलग रहा होता ना, तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता। वो जो एक लाइफ है ना घर से दूर वाली, मैं उसको एंजॉय कर पाता, शायद मेरे अंदर और मैच्योरिटी आ जाती। तो किसी भी चीज़ को डिस्पाइज मत करो, हेट मत करो। हर चीज़ लाइफ में एक एक्सपीरियंस है, आपको सिखाता है, आगे बढ़ाता है। ऐसे ही घर से अलग रहना भी एक बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस है, बहुत नया एक्सपीरियंस है, उससे सीखो और आगे बढ़ो। पूरी लाइफ पड़ी है आगे। All the best.